सभी दोस्तों को नमस्कार। आज हम पहुँचे हैं भैणी चँन्द्रपाल। ये महम चौबीसी का गांव है और डिस्ट्रिक्ट रोहतक में आता है और यहाँ पर बहुत ही ऐतिहासिक 300 से 400 साल के लगभग चौपाल है। आइए आपको इसका एक दृश्य दिखाते हैं। ये है इस चौपाल का मेन प्रवेश। देखिए, बहुत ही ऐतिहासिक प्रवेश है और ये बहुत ही बढ़िया इस पिलर की निकासी की गई है। और मैं कैमरामैन से कहूँगा इसकी ये बाउंड्री भी दिखाइए, बहुत ही बढ़िया बाउंड्री और ये दो मंजिल की है। इस पे पुराने टाइम में कई कई रोटी होती थी और दो रोटी या तीन रोटी जब देते थे तो कई दिन बारात रुकती थी, तो एक बारात ऊपर होती थी, एक बारात नीचे होती थी। और देखिए यहाँ पर जो ज़रूरी वस्तु होती थी इस चौपाल की वो रखी जाया करती। बहुत ही बढ़िया निकासी की गई है। कितना सुंदर लकड़ी का गेट है ये। इस प्रेस की एक और विशेषता देखना, पिलर के ऊपर पिलर है। जब दो मंजिल चौपाल है, पिलर के ऊपर पिलर है, ये इस प्रेस में विशेष बात है। दिखाना भाई साहब, हर पिलर के ऊपर पिलर है। ऐसी निकासी आपको कहीं नहीं मिलेगी। ये राजस्थान से जो कारीगर आए उन्होंने इस पिलरों की निकासी की थी। देखिए हमारे साथ इस गांव का एक भाई जुड़ा है, इससे भी इस चौपाल के बारे में जानकारी लेंगे। भाई साहब नमस्कार।
नमस्कार भाई साहब।
भाई साहब आपका शुभ नाम?
वीरेंद्र नाम है भाई साहब।
ये भाई साहब है वीरेंद्र। भाई साहब ये चौपाल कितनी पुरानी है?
भाई साहब ये है साढ़े तीन सौ या चार सौ साल पुरानी है।
साढ़े तीन सौ चार सौ साल पुरानी।
हाँ।
और ये गांव में कितनी वोट हैं?
इसमें है भाई साहब चार हजार वोट।
चार हजार वोट के करीब।
हाँ।
और ये प्रेस आपके दादाजी बता करते इतनी पुरानी है?
भाई हम छोटे छोटे जब के देखा हमारा दादर भी बता दे भाई इतने साल पुरानी है, बोला हम हमारे तो पहले ही बनी उड़ है।
और ये पूरे गांव की चौपाल है?
ये जो कर पाने वाइज हाँ भाई साहब।
अच्छा, किस पाने की है ये?
ये चौधरण पाने के भाई साहब।
देखिए इस भाई वीरेंद्र ने बताया ये चौधरण पाने की चौपाल है और बहुत ही ऐतिहासिक प्रेस है। बहुत बहुत धन्यवाद भाई साहब। आइए अब आपको दूसरी मंजिल का दृश्य दिखाते हैं। देखिए इसका जीना, इसमें भी काफ़ी कारीगरी की गई है। आजा, आजा, ऊपर।
देखिए, एक अलग से रूम होता था, ये बारात के जो विशेष आदमी होते थे उनके बैठने के लिए। और ये बहुत ही इसमें बढ़िया खिड़की लगाई गई है, क्योंकि पहले पंखे नहीं होते थे। देखिए, ये लकड़ी का है और ये दीपक रखने के लिए होता था और इसमें भी बहुत बढ़िया निकासी की गई है कारीगरों द्वारा। देखिए, हमने नीचे से बताया था, ये पिलर के ऊपर पिलर है और ये बहुत ही बढ़िया डाट है और छत भी पूरी साड़ की है, बहुत बढ़िया इसमें कड़ी लगी हुई है। अच्छा ये है इस चौपाड़ का बाहर का नज़ारा। ये बहुत ही बढ़िया दृश्य दिखाई दे रहा है और ये पूरी चूने और लाखोरी ईंटों से बनी हुई है। ये बहुत ही इस गांव की ऐतिहासिक चौपाल है। अगर ये वीडियो आपको मेरी पसंद आई हो, एक सब्सक्राइब, एक लाइक करना ना भूलें। मैं हूँ ToraDoon के साथ ऋषिपाल। जय हिंद।